प्रिय विद्यार्थी साथियों, जय हिंद। इस वीडियो में हम आपको यह बताने जा रहे हैं कि मुख्यमंत्री युवा इंटर्नशिप योजना के अंतर्गत आवेदन करने के लिए क्या आपको स्नातक या स्नातकोत्तर कक्षा की परीक्षाओं में कुछ निश्चित प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है, तभी क्या आप आवेदन कर सकते हैं, ऐसा कोई बंधन है। यह करियर एडवाइस चैनल है, इसे आप सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। तो विद्यार्थी साथियों, आप जान लीजिए कि इस योजना के अंतर्गत इंटर्नशिप प्राप्त करने के लिए आप तभी आवेदन कर सकते हैं जबकि स्नातक यानी ग्रेजुएशन यानी BA, BCom, BSc, BHSc, BBA, BCA आदि में आपके कम से कम साठ प्रतिशत अंक हों, या फिर आपने पीजी किया हो, पीजी यानी पोस्ट ग्रेजुएशन यानी स्नातकोत्तर यानी MA, MCom, MSc, MHSc, MBA, MCA आदि की परीक्षाएँ आपने उत्तीर्ण की है तो आपके उसमें कम से कम साठ प्रतिशत अंक चाहिए। क्या दोनों में ही साठ साठ प्रतिशत अंक चाहिए? तो यहाँ पर आप ध्यान दे दीजिए कि आप जिस परीक्षा की मार्कशीट के आधार पर इंटर्नशिप प्राप्त करने के लिए प्रयास कर रहे हैं, उस परीक्षा में आपके साठ प्रतिशत होने चाहिए। मान लीजिए आपके स्नातक में साठ प्रतिशत है लेकिन स्नातकोत्तर में साठ प्रतिशत नहीं है, तो आप स्नातक परीक्षा के आधार पर आवेदन करिए और उसके साठ प्रतिशत के आधार पर आप इस इंटर्नशिप के अवसर को प्राप्त करने की कोशिश कीजिए। और यदि आपके स्नातक में यानी ग्रेजुएशन में साठ प्रतिशत नहीं है लेकिन पोस्ट ग्रेजुएशन में साठ प्रतिशत या उससे अधिक के अंक हैं, तो आप पीजी के आधार पर, पोस्ट ग्रेजुएशन के आधार पर इस अवसर को प्राप्त करने की कोशिश कीजिए। यानी दोनों में से जिसमें भी आपके साठ प्रतिशत या उससे अधिक अंक हैं, उसके आधार पर आप आवेदन करने की पात्रता प्राप्त कर लेंगे। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। एक बात यह भी ध्यान रखिएगा कि यदि आपने बहुत पहले कभी ग्रेजुएशन किया या पोस्ट ग्रेजुएशन किया, यहाँ पर आपके रास्ते में कठिनाई है, क्योंकि इंटर्नशिप की जो व्यवस्थाएँ जारी की जा रही हैं, जो उसके बारे में निर्देश जारी किए जा रहे हैं, उसमें बहुत स्पष्ट लिखा हुआ है कि आपको ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन किए हुए दो वर्ष से अधिक का समय नहीं होना चाहिए। यहाँ पर भी एक बात को आप क्लियर समझ लीजिए। मान लीजिए कि आपने 2018 में ग्रेजुएशन किया। अब 2018 और इस समय 2022 चल रहे तो ये तो चार साल हो गए। लेकिन 2018 में ग्रेजुएशन करने के बाद आपने किसी कारण से पढ़ाई छोड़ दी और आपका पोस्ट ग्रेजुएशन 2021 में हुआ तो अब आपके दो साल 2021 से गिने जाएँगे। यानी ग्रेजुएशन केवल आपने किया है तो वो कब किया है, उसके हिसाब से दो वर्ष। पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो पोस्ट ग्रेजुएशन कब किया, उसके हिसाब से दो वर्ष से अधिक का समय नहीं होना चाहिए। और सरल भाषा में अपन इस बात को समझें तो ऐसा समझ लीजिए कि या तो आपने 2020 में या 2021 में या 2022 में। 20, 21, 22 में अगर आपने मान लीजिए ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन जिसके आधार पर आप इंटर्नशिप प्राप्त करने की कोशिश कर रहे हैं वो संपन्न की है तो आप दो वर्ष के दायरे में आ जाएँगे। तो इस बात को भी आप ध्यान रख लीजिए, ये कुछ बंधन है, इन्हें आप समझ लीजिए और फिर आवेदन करिए। मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना के बारे में जैसे जैसे हमारे पास अपडेट आते जाएँगे वैसे वैसे हम आपको सूचित करते जाएँगे। यह श्रृंखला निरंतर जारी रहेगी। यह इस श्रृंखला का पांचवा वीडियो है। हम आपको यह भी बताएँगे कि चयन कैसे होगा। चयन की तैयारी करने में भी हम आपकी पूरी पूरी मदद करेंगे और इन वीडियोस का लाभ मध्य प्रदेश के हर विकास खंड का हर वह विद्यार्थी उठा सकेगा जो इंटर्नशिप प्राप्त करने की कोशिश कर रहा है। तो मुझे यह महत्वपूर्ण जानकारी आपके साथ साझा करने का अवसर देने के लिए करियर एडवाइस चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएँ। नमस्कार।